हेलो वेलकम बैक, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Golden Bizz की इस खास वीडियो में। जी हाँ, सोने और चांदी की कीमतों को लेकर यहाँ पर बड़ी खबर है। आपको बता दें कि पिछले कई दिनों से लगातार दोनों कीमती धातु में भारी गिरावट देखी जा रही है। सोने की कीमत में अब तक छह हजार रुपये तो वहीं चांदी के भाव में ग्यारह हजार रुपये तक की गिरावट आ चुकी है। और ऐसे में सोने और चांदी की कीमतों को लेकर कारोबारियों ने भी बड़ी जानकारी दे दी है। इसी के साथ में अगर आप भी एटीएम से पैसे निकालते हो तो यहाँ पर आपके लिए बड़ी खबर है। एटीएम से पैसे निकालने को लेकर बैंकों ने आम जनता को बड़ी अच्छी खबर दे दी है। जानेंगे पूरी खबर के बारे में, लेकिन इससे पहले आप सभी से प्यारा सा छोटा सा निवेदन है कि अभी तक आपने Golden Bizz को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत ही कर दे, क्योंकि दोस्तों यही हमारी पूरी टीम की मेहनत का फल होता है। आपका एक लाइक और सब्सक्राइब भी हमारा मनोबल बढ़ाता है ताकि हम आप तक रोजाना काम की बड़ी खबरें पहुंचा सके। चलिए तो बड़ी खबर कि भारत ने चीन को दिया एक और बड़ा झटका, लागू किए कड़े आयात नियम। जी हाँ, भारत के साथ में बेबुनियाद सीमा विवाद के बाद लगातार भारत सरकार चीनी कंपनियों को बाहर का रास्ता दिखा रही है। कई सारी चीनी कंपनियों को भारतीय भाषा से प्रतिबंध कर दिया, जिन्हें अमेरिका भी बैन नहीं कर पाया। उन सारी कंपनियों को भारत सरकार ने बैन कर दिया। भारत सरकार लगातार चीनी कंपनियों को कड़े झटके दे रही है और इसी कड़ी में भारत सरकार ने चीन की एक और चालबाजी को पकड़ लिया है। दरअसल चीनी कंपनियां अपने उत्पादन को किसी और देश के माध्यम से भारत में आयात करती थी, यानी कि भारत ने चीनी कंपनियों को प्रतिबंधित कर दिया तो चीनी कंपनियां दूसरे देशों के माध्यम से भारत में अपने सामानों को आयात करती है। लेकिन चीन की चालबाजी को सरकार ने पकड़ लिया है और ऐसी कंपनियों पर कड़ी कार्रवाई की है। वहीं आपको बता दें कि चीन अब वियतनाम, इंडोनेशिया और थाईलैंड जैसे देशों के रास्ते से भारत में सामान नहीं बेच सकेगा। आयात कानून के तहत रूल्स ऑफ ओरिजिन लागू करने के लिए जारी दिशा निर्देश की वजह से चीन पर आसानी से लगाम लगाई जा सकेगी। इसी के साथ में बड़ी खबर है कि चीन की अकड़ तोड़ने के लिए योगी सरकार ने किया बड़ा ऐलान, चीन को करोड़ों में होगा नुकसान। जी हां, भारत के साथ में तनाव के बीच चीनी कंपनियों को लगातार भारत सरकार बड़े झटके दे रही है। ऐसे में अब प्रदेश सरकार ने भी बड़ा ऐलान कर दिया है।
योगी सरकार हमेशा अपने एक्शन के लिए प्रसिद्ध है। ऐसे में योगी सरकार ने चीनी कंपनियों को पूरी तरह से प्रतिबंध कर दिया। सरकारी बयानों के मुताबिक सरकार अब किसी भी प्रोजेक्ट में चीनी कंपनियों को घुसने नहीं देगी। चीन समेत कुछ पड़ोसी देशों की कंपनियां अब उत्तर प्रदेश में किसी भी सरकारी प्रोजेक्ट के टेंडर में हिस्सा नहीं ले पाएगी। और इतना ही नहीं, बल्कि योगी सरकार कई सारी चीनी कंपनियों को उत्तर प्रदेश से निकाल सकती है, उन पर प्रतिबंध लगा सकती है। अगर आप भी चाहते हो कि जानलेवा बीमारी को बनाने वाले देश पर लगातार प्रतिबंध लगाने चाहिए तो नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। चलिए तो बड़ी खबर है कि अब क्रेडिट और डेबिट कार्ड से नहीं, एटीएम पर मोबाइल से निकाले पैसे। जी हाँ, एटीएम से पैसे निकालने वालों के लिए बड़ी खबर है। अब एटीएम पर बिना डेबिट कार्ड के भी नकद निकासी हो सकती है और इसके लिए केवल मोबाइल एप्लीकेशन की मदद लेनी होगी। दरअसल निजी क्षेत्र की बैंक आरबीएल बैंक ने कार्डलेस पैसे निकालने की सुविधा शुरू की है, जिसमें आप बिना कार्ड के भी सिर्फ मोबाइल फोन से पैसे निकाल सकते हो। और इस सुविधा का लाभ लेने के लिए आरबीएल बैंक की एप्लीकेशन होना जरूरी है। इसी के साथ में एटीएम आईएमटी से लैस होना जरूरी है। चलिए तो बड़ी खबर है कि पबजी, टिकटॉक जैसी ऐप बैन से ही चीनी कंपनियों को लगा डेढ़ लाख करोड़ रुपए का बड़ा झटका। जी हाँ, डेटा सिक्योरिटी की बढ़ती चिंताओं और 130 करोड़ भारतीयों की निजता को सुरक्षित करने के लिए अब तक भारत सरकार ने टिकटॉक, पबजी, यूसी ब्राउजर, वीचैट और शेयरइट सहित 224 चीनी एप्लीकेशन को बैन कर दिया। और इससे चीन को बड़ा झटका लगा है, क्योंकि चीनी कंपनियों को भारी नुकसान हुआ है। आपको बता दें कि चाइनीज ऐप भारतीय यूजर से लगभग 200 मिलियन डॉलर यानी कि एक लाख छियालीस हजार छह सौ करोड़ रुपए की सालाना कमाई करती थी। वही भारत के साथ में सीमा विवाद के बाद लगातार भारत सरकार ने चीन को कई बड़े झटके दिए हैं, जिससे कि चीन की अर्थव्यवस्था में भारी असर पड़ा है। चलिए तो काम की बड़ी खबर है कि सरकार देती है बेटियों को नब्बे हजार रुपए, जानिए लाडली योजना के बारे में। जी हाँ, 2014 में मोदी सरकार आने के बाद बेटियों के लिए कई सारी योजना की शुरुआत की गई थी। केंद्र सरकार की तरह राज्य सरकार ने भी बेटियों के लिए कई सारी योजना की शुरुआत की थी और इसी में एक ऐसी योजना है जिसमें बेटियों को आर्थिक मदद दी जाती है ताकि बेटियों को सशक्त बनाया जा सके।
बेटियों को पूरी शिक्षा मिल सके। और ऐसे में हरियाणा की सरकार ने भी लाडली योजना की शुरुआत की थी, जिसमें बेटियों को आर्थिक मदद दी जाती है। योजना के तहत आर्थिक सहायता से राज्य की लड़कियों को पढ़ाई में मदद करके उन्हें सशक्त बनाने का भी मकसद है। हरियाणा में लाडली योजना महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के सहयोग से चलती है। लाडली योजना से आर्थिक तौर पर कमजोर परिवारों को अपनी बेटियों के लिए खर्च मुहैया करवाया जाता है, जिसमें शिक्षा सबसे अहम है। योजना में जिन माता पिता की दो बेटियां हैं वही इस योजना के लिए आवेदन कर सकती है। और इस योजना में 2005 या इसके बाद जन्मी लड़कियों को सालाना पाँच हजार रुपये दिया जाता है। इस योजना का पैसा बेटी की आयु 18 वर्ष पूरी होने पर दिया जाएगा। वही अगर आप इस योजना के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हो तो नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। चलिए तो सोने और चांदी की कीमतों को लेकर बड़ी खबर है कि सोने और चांदी की कीमतों में आया एक बार फिर बड़ा बदलाव, जानिए आज का भाव। जी हाँ, अंतर्राष्ट्रीय भाषा में सोने और चांदी की कीमतों में भारी बदलाव का असर घरेलू बाजार पर भी दिखाई दे रहा है। वही कीमतों की बात करें तो आज चांदी का भाव सड़सठ हजार पचास रुपए प्रति किलोग्राम पर पहुंच चुका है। वही सोने की कीमतों की बात करें तो सोने के भाव में आज स्थिरता देखी गई, जिसके बाद 22 कैरेट सोने का भाव एक ग्राम पर चार हजार नौ सौ रुपये, आठ ग्राम पर उनचालीस हजार छः सौ अस्सी रुपये, दस ग्राम पर उनपचास हजार छः सौ रुपये, सौ ग्राम पर चार लाख छियानवे हजार रुपये बाईस कैरेट सोने का भाव पहुंच चुका है। वही चौबीस कैरेट सोने की कीमतों की बात करें तो यहाँ पर एक ग्राम पर पाँच हजार चार सौ ग्यारह रुपये, आठ ग्राम पर तैंतालीस हजार दो सौ अट्ठासी रुपये, दस ग्राम पर चौपन हजार एक सौ दस रुपये, सौ ग्राम पर पाँच लाख इकतालीस हजार एक सौ रुपये चौबीस कैरेट सोने का भाव पहुंच चुका है। वहीं आपको बता दें कि भारत के बड़े शहरों में 22 कैरेट और 24 कैरेट सोने की कीमतों में फर्क होता है। ऐसे में भारत के बड़े शहरों में 22 और 24 कैरेट सोने की कीमतों की बात करें तो यहाँ पर चेन्नई, मुंबई, नई दिल्ली, कोलकाता, बेंगलुरु, हैदराबाद, केरल, पुणे, वडोदरा, अहमदाबाद, जयपुर, लखनऊ, कोयम्बटूर, मदुरई, विजयवाड़ा, पटना, नागपुर, चंडीगढ़, सूरत, भुवनेश्वर, मैंगलोर, विशाखापट्टनम, नासिक और मैसूर की प्राइस यहाँ पर आपको दी गई है। चलिए तो इसी के साथ में अगर आप भी रोजाना सोने और चांदी के भावों को जानना चाहती हो तो तुरंत ही Golden Bizz को सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि हम यहाँ पर रोजाना सोने और चांदी के भाव देते हैं। मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।